नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
श्रावणी मेले में आठ जोड़ी स्पेशल ट्रेनों की घोषणा। श्रावणी मेला के दौरान तीर्थयात्रियों और यात्रियों की सुविधा के लिए श्रावणी मेला स्पेशल ट्रेनों का परिचालन कर रहा है। जसीडीह, बैजनाथ धाम और देवघर में 14 जुलाई से 12 अगस्त तक होने वाले श्रावणी मेले के दौरान तीर्थयात्रियों की अतिरिक्त भीड़ से निपटने के लिए ट्रेनों की परिचालन की जा रही है। मेले के दौरान पूर्व रेलवे की ओर से आसनसोल और पटना के बीच तीन जोड़ी स्पेशल ट्रेनों का, जसीडीह और बैजनाथ धाम के बीच चार जोड़ी स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। साथ ही यात्रियों की सुविधा के लिए कुछ नियमित ट्रेनों को बढ़ाया जाएगा। वहीं गोरखपुर देवघर के बीच हर दिन स्पेशल ट्रेन चलेगी। इसके अलावा सप्ताह में पाँच दिन गया जसीडीह श्रावणी मेला स्पेशल ट्रेन चलेगी। Jharkhand में 12 जुलाई तक बारिश के आसार हैं। हालाँकि हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई जा रही है। वहीं 10 जुलाई से एक बार फिर मानसून एक्टिव हो सकता है। बता दें, कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग की माने तो बारिश के साथ मेघ गर्जन की भी हो सकता है। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका है। इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम केंद्र के प्रभारी वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि एक चक्रवात उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी में था, वह फिलहाल उड़ीसा व छत्तीसगढ़ में है। Jharkhand में 10 जुलाई से मानसून के एक बार फिर से सक्रिय होने का अनुमान है। वहीं 9 जुलाई तक मौसम इसी तरह रहेगा, कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। लोहरदगा में जल्द खुलेगा मेडिकल कॉलेज। लोहरदगा पहुँचे Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने जिला में एक मेडिकल कॉलेज खोलने की घोषणा की है। साथ ही उन्होंने कहा है कि 100 बेड का मल्टी स्टोरी अस्पताल के लिए बजट पास हो गया है। यहाँ मेडिकल कॉलेज खुलने से छात्र छात्राएँ सदर अस्पताल आकर मरीजों पर शोध कर सकेंगे। राज्य सरकार को खूंटी, रामगढ़ और लोहरदगा जिला को मेडिकल हब के रूप में विकसित करना चाहिए ताकि Ranchi में होने वाली मरीजों की भीड़ कम हो। बता दें, गुरुवार को सदर अस्पताल परिसर स्थित डायलिसिस भवन में डायलिसिस सेंटर का उद्घाटन वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव और लोहरदगा सांसद सुदर्शन भगत ने संयुक्त रूप से किया। पीएम मोदी के आगमन पर 12000 फोर्स की होगी तैनाती। पीएम मोदी के बाबा नगरी आगमन और श्रावणी मेला की सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेते अधिकारी देवघर जिला के 300 बल के आला राज्य के 20 जिलों समेत अन्य रक्षा वाहिनी से तकरीबन 12000 पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति सरकार की ओर से की गई है।
इसके अलावा श्रावणी मेला के दौरान ड्रोन कैमरे और कमांड कंट्रोल सिस्टम का भी इस्तेमाल होने की संभावना है। बता दें, इस संबंध में एसपी सुभाष चंद्र जाट ने कहा है कि 12 जुलाई को पीएम मोदी के देवघर आगमन और श्रावणी मेला के दौरान सुरक्षा व्यवस्था के तहत पुलिसकर्मियों की प्रतिनियुक्ति की गई है। उन्होंने कहा कि देवघर में प्रतिनियुक्त होने वाले पुलिसकर्मी कांवरियों के साथ शालीनता से पेश आएँगे। वहीं बाबा मंदिर की सुरक्षा चाक चौबंद होगी। डिप्लोमा स्तरीय प्रश्न पत्र लीक की होगी जांच। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की डिप्लोमा स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के प्रश्न पत्र लीक होने के आरोप लग रहे हैं। अभ्यर्थियों द्वारा इसे लेकर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। गुरुवार को अभ्यर्थियों ने आयोग के अध्यक्ष सुधीर त्रिपाठी से मिलकर प्रश्न पत्र लीक होने का आरोप लगाते हुए ज्ञापन भी सौंपा। साथ ही लगाए गए आरोप के साक्ष्य भी दिए। अभ्यर्थियों के अनुसार अध्यक्ष ने मामले की जांच कराने का आश्वासन देते हुए कहा है कि यदि ऐसा हुआ है तो परीक्षा तत्काल रद्द की जाएगी। यह परीक्षा तीन जुलाई को हुई थी। Jharkhand में कोरोना का कहर शुरू। Jharkhand में अब मरीजों के स्वस्थ होने से अधिक कोरोना के नए मामले मिलने लगे हैं, ऐसा लगातार हो रहा है। बता दें, बुधवार को राज्य में जहां 45 मरीज स्वस्थ हुए, वहीं जांच में बानवे लोग संक्रमित पाए गए। इससे अब राज्य में एक्टिव केस की संख्या 422 हो गई है। इनमें से लगभग आधे संक्रमित सिर्फ दो जिले Ranchi तथा पूर्वी सिंहभूम के हैं। जिलों में संक्रमण की बात करें तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार देश में संतानवे जिले ऐसे हैं जिनमें 28 जून से 4 जुलाई के सप्ताह में संक्रमण दर 10 प्रतिशत से अधिक रही है। Jharkhand में साढ़े तेरह लाख घरों में लगेंगे स्मार्ट मीटर। राज्य के साढ़े तेरह लाख शहरी और ग्रामीण बिजली उपभोक्ताओं के घर प्रीपेड स्मार्ट मीटर लगाने और बड़े स्तर पर बिजली के तारों को केबल में तब्दील करने का प्रस्ताव पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन ने मंजूर कर दिया है। सूबे में बिजली क्षेत्र में सुधार के लिए इकतालीस सौ बीस करोड़ रुपए के निवेश का रास्ता साफ हो गया है। इसमें दो हज़ार सत्तासी करोड़ केंद्र देगा। बता दें, प्रीपेड स्मार्ट मीटर से बिलिंग चोरी रोकने के लिए ट्रांसफार्मरों पर मीटर, एबी स्विच और अंडरग्राउंड केबलिंग के साथ वितरण कंपनियों का घाटा कम करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास के उद्देश्य से केंद्र ने योजना लॉन्च की थी। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा की बैठक में टला हादसा। गुमला के विकास भवन में हो रही दिशा की बैठक में पंखे में अचानक आग लग गई। इससे अफरा तफरी मच गई। किसी तरह उस पर काबू पाया गया। इस बैठक में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, लोहरदगा संसदीय क्षेत्र के सांसद सुदर्शन भगत, राज्यसभा सांसद समीर उरांव सहित जिले के सभी वरीय अधिकारी शामिल थे। हालाँकि इससे किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचा है। बता दें, फायर फाइटिंग सिस्टम नहीं रहने के कारण यह हादसा हुआ। आग पर काबू पाने के बाद बैठक दोबारा शुरू की गई।
सीएम Hemant सोरेन ने देवघर एयरपोर्ट का लिया जायजा। सीएम Hemant सोरेन अचानक देवघर एयरपोर्ट का जायजा लेने पहुँचे। वो गोड्डा के कार्यक्रम में शामिल होने के बाद सीधा हेलीकॉप्टर से देवघर एयरपोर्ट पहुँचे। फिर उसके बाद उन्होंने पूरे एयरपोर्ट का निरीक्षण किया। अधिकारियों से उद्घाटन से संबंधित सभी जानकारी ली। उसके बाद पीएम के कार्यक्रम स्थल का जायजा लिया गया। उस वक्त उनके साथ जिले के कई अधिकारी मौजूद थे। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन कार्यक्रम को लेकर एयरपोर्ट परिसर में बन रहे सभा स्थल मंच के अलावा संबंधित अधिकारियों व एयरपोर्ट अथॉरिटी के अधिकारियों को 12 जुलाई के कार्यक्रम को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश दिया। Jharkhand में 8 जुलाई से शुरू होगी नगर वन योजना। शहरी क्षेत्रों को हरा भरा बनाने की कोशिश के तहत Jharkhand में 8 जुलाई से नगर वन योजना शुरू हो रही है। इस केंद्रीय योजना के लिए राज्य के छह जिलों का चयन किया गया है। इसमें राजधानी Ranchi के अलावा बोकारो, धनबाद, हजारीबाग, जमशेदपुर और गिरिडीह जिले शामिल हैं। वहीं Jharkhand सरकार के वन विभाग द्वारा हर वर्ष आयोजित वन महोत्सव का आयोजन 15 जुलाई के बाद किया जाएगा। नगर वन योजना के तहत पूरे देश में पचहत्तर शहरों का चयन किया गया है। धन्यवाद।